प्राधे रादे, आप ये चैनल के मदंधेम से सबको सुथ कामनाएं, सिवरात्रि के स्वावन पर्व की, इस बार भी थोड़ा सा संसारे के स्थितिटी लोगों में बन रही हैं कि सिवरात्री आठ तारीक हो हे कि नवथारीक हो है, तो सबकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि आठ तारिक वही सिवरात्री का प्रव बनाया जाएगा, तो इसलिए जो है भगवान सिव की उपासना के लिए जो समय आ रहा है वह रात्री कालीन में ही रहेगा और आठ तारिक को ही मनाया जाएगा, क्यों की चतुरदसी का जो प्रवेश हो रहा है, वो साम को साड़े साथ बज़े हो रहा है आठ तारिक को, तो रात्री कालीन पूरी तरह से बो जो तिथी रहेगी, इसलिए जो है आठ तारिक को ही शिवरात्री का युवे पर्व मनाया जाएगा, और जिन भार उसका पुन्य काल होता है सुबैसे लेकर के राद्रिकालिट पूरी तरह से शिव उपासना की जाएगी और भगवान शिव की उपासना के लिए यदि आप चाहते हैं कि हमारे मनोरस सिध्ध हो जाए हमारे अभिलासाइं पूर्ण हो जाए तो निश्चित रूप से पांच बेल पत्र ग्या कामना पूर्ण होगी और आप यदि लासाइं पूर्ण होगी और आप यदि लासाइं पूर्ण